नमस्कार आज हम सावन महातम के 22 में अध्याय की कथा का श्रवन करेंगे इश्वर ने कहा हे मुनिस्तम सावन शुकल पक्ष चतुर्ति के रोज सर्व काम फल प्रत संकट हरन देव देव किस बिदी से ब्रत तथा पूजा करें कब उध्यापन करें ये सब मुझे सविस्तार कहीं इश्वर ने कहा चतुर्ति के रोज सुबे उठकर दंत धावन आदी क्रिया को समापत कर पुन्य दाता शुब संकट हरन नाम का ब्रत सविकार करें ये देवेश आज मैं चंदर उदे तक निराहार रहूँगा आपकी भूजा कर भोजन करूँगा मेरे संकट को आप हटावें ये विदार्थ इस परकार संकल्प कर काले तिलों से नहा की तथा सव आनिक कारे कर गणा दीप की भूजा करें बुद्धी मान तीन मासा डेड़ मासा या अपनी शक्ता अनुसार सोने की प्रतिमा बनवाएं सोने के अभाब में चांदी या तांबे की मूर्ति बनवावें एकदम दरितिर हो तो रम्निय मृतिका की प्रतिमा पहले रम्निय अश्ट दल कमल के उपर कपने के सहित घट का स्थापन करें जल से भर कर उस पर पूरण मात तथा प्रतिमा रख कर सोला उपचार द्वारा वैदिक या तांत्रिक मंत्रों से पूजा करें ये विप्र तिल युग्त स्रेष्ट दस लड्डू बनावें उनमें से पांच गना दीप के लिए दे भक्ती द्वारा देवता की तरा उस ब्राम्न की पूजा करें यथा शक्ति दक्षिना देकर प्रातना करें ये विप्र स्रेष्ट ये देव आपको नमस्कार है आपके निमित इन पांच लड्डू को फल तथा दक्षिना सहित देता है ये द्विज स्रेष्ट आप ग्रहन करें आपत्ती से मेरा उधार करो जो कुछ मैंने द्रब्य हीन कम या अधिक किया ये विप्र रोप गनेश्वर वे सब परिपूरन हो सुस्वाद अनो द्वारा ब्रामन भोजन करा दें चंद्रमा को अर्ग दें इस तरह विदी से ब्रत करें तो गनादिप पर सन हो जाते हैं तथा अभिलाशित पदार्थों को देती हैं इस परकार सावन महातम की 22 में अध्याय की कथा समापत होती हैं